ये मूवी यार इंडियन पॉलिटिक्स पे बेस है तो भाई साब इस पे पॉलिटिकल बहस बहुत ज़ादा होने वाली है खुश खबरी लेके आयों भाई तुमारे लिए कंगना रनो दाकड मूवी के सदमे से बाहर आ गी है और भाई साब उनकी नई मूवी का एक फस्ट लुक एक टीजर आया है इस मूवी का नाम है इमर्जनसी और इसमें इनोंने ना फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इंदरा गांधी का रोल किया है तो भाई साब तुम समझे लो कि थोड़ा सा कॉंट्रोवर्शल टोपिक होने वाला है चलो इसके बारे में बात करते हैं हाँ यार आप मूवी रिव्यू के लिए एक सही जगह पर आये हो अगर तुम फीमेल एक्टरस की भी बात करोगे या इवन मेल एक्टर्स की भी बात करोगे ना तो कंगरार अरणौत वन ओफ दा फाइनेस्ट एक्टर्स है और यार उनके एक खास बात ये भी है कि वो किसी भी मुद्दे पर अपनी राय रखने से ही चकती नहीं है तो इसलिए उनके हेटर्स भी बहciónते है और उनके फैंस भी बहुते है उनकी यार जो मुवी होती है वो जालतार ऐसी होती है जिनमें वो लीड रोल करते है मतल्ब कोई हीरो वीरो की उन्हें ज़रुत नहीं है वो खुदी इतनी बड़ी स्टार है, वो अपनी movie को खुदी इट कर देती है पर भाई, पिछली कुछ movies ना इंकी flop हो गई है, बुरी तरह है जैसे कि तलाई भी और धाकड, और धाकड तो और बुरी तरह flop हो गी थी लेकिन कुछ थोड़ी सी राहत की सास उनके लिए आ गई है क्योंकि OTT पर ये जो मूवी है न ये थोड़ी सी चल गई है तो ये इनके लिए अच्छी बात है खैर बात कर लेते हैं इनकी जो नई मूवी आ रही है इस बार कंगना ने भाई बहुत तगड़ा सब्जेक्ट चुना है मूवी बनाने के लिए और उन्होंने बनाई है देश में जो इमर्जंसी लगी थी सन 1975 में उस पे मूवी बनाई है और वो खुद रोल कर लिए इंदरा गांधी का जो हमारी फॉर्मर पी-म थी टीजर में यार कंगना रनोत का जो लुक है और उनकी जो एक्टिंग है वो एक नंबर लग रही है बाई साब मुझे लग रहा है बहुत तगड़ी मूवी होगी इस मूवी की भाई राइटर, प्रोड्यूजर, डारेक्टर सब कंगना रनोत है भाई सब कुछ उन्हों नहीं करा है ये मूवी यार इंडियन पॉलिटिक्स पे बेस है तो भाई साब इस पे पॉलिटिकल बहस बहुत जादा होने वाली है मतलब कुछ दिनों में अब तु अच्छे सुनाई देने लगेंगे तो खेर यार ये मूवी का जो मुद्धा है वह बहुत जादा होट है यार मुझे तो मूवी का टीजर भाई बहुत जोरदार लगा तुम्हें कैसा लागा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और अगर तुम्हें वीडियो करो और इस चैनल को यार जरूर सब्सक्राइब करो